नमस्कार दोस्तों, SSC GD 2025 इसकी तैयारी कैसे करनी है, पहली बार में आप कैसे इस एग्जाम को निकाल सकते हो। देखो, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो फर्स्ट बार फॉर्म को भरेंगे, फर्स्ट बार एग्जाम देंगे। मैं कुछ पॉइंट्स बताऊंगा, अगर इस पे अगर आप काम करते हो तो विद इन दो से तीन मंथ में जो है आप इस एग्जाम को बिल्कुल निकाल सकते हो। जी हाँ, देखो वीडियो अच्छा लगेगा तभी लाइक करिएगा, अच्छा नहीं लगेगा तो आप कुछ भी कर सकते हो जो आपके मन में आए। थोड़ा सा समय दीजिए, काफी सारे डाउट्स और बिल्कुल आप एक सक्सेस पॉइंट तक पहुंच जाओगे कि कैसे आपको क्या करना है प्रॉपर। देखिए, SSC GD आपको भी पता है कि पिछली बार कट ऑफ थोड़ा सा हाई देखने को मिल गया था, लेकिन वो एक नॉर्मलाइज नंबर था, तो उसको देखकर परेशान नहीं होना है, हताश नहीं होना है। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे ज्यादा क्या जरूरी है आपको इसके सिलेबस को समझना, क्या कैसे पूछा जाता है, कितने देर का एग्जाम होता है, निगेटिव मार्किंग क्या होता है, सब कुछ। देखिए, आपका पेपर जो होता है चार पार्ट में देखने को मिलता है, मैथ्स, रीजनिंग, जीएस और हिंदी। अगर हम बात करें तो मैथ्स से आपके जो है 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये आपका एक क्वेश्चन पे दो नंबर, 40 नंबर मिलता है। ठीक उसी प्रकार रीजनिंग से भी 20 क्वेश्चन 40 नंबर, उसी प्रकार जीएस से 20 क्वेश्चन 40 नंबर और हिंदी से भी 20 क्वेश्चन 40 नंबर। इस तरह से टोटल आपका जो होता है तो 60 नंबर का पेपर देखने को मिलता है। एग्जाम आपका जो है वन आवर का होता है, एक घंटा का 60 मिनट का पेपर होता है। तो आप देखोगे 80 क्वेश्चन 60 मिनट का मात्र पेपर, तो इस हिसाब से एक क्वेश्चन पे आपको जो है एक मिनट भी नहीं मिल रहा, काफी कम समय है। तो यहाँ पे आपको एक चीज समझना होगा किस चीज का खेल है, सारा का सारा जो है खेल टाइम मैनेजमेंट का है। आपको अपनी स्पीड पे काम करना पड़ेगा, जितना जो तेजी से क्वेश्चन को सॉल्व कर देगा, क्वेश्चन को देख लेगा, वही रिजल्ट ला पाएगा। तो वो कैसे होगा, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करने से ही होगा। ठीक, इसमें जो है one by one by eight आपकी निगेटिव मार्किंग रहती है, मतलब कि आठ क्वेश्चन गलत करोगे तो एक आपका सही क्वेश्चन चला जाएगा। इस तरह से आपको निगेटिव मार्किंग देखने को मिलती है। अब थोड़ा सा और डिटेल में जाएं तो आपको अभी से किस सब्जेक्ट पे काम करना है, तो वो आपके है मैथ्स और रीजनिंग, ये दो सब्जेक्ट है जिसपे अभी से आपको काम करने पड़ेंगे, अभी से अच्छे से इसकी तैयारी करनी पड़ेगी। अब मैथ्स और रीजनिंग का ये सीन है कि 100 में 100% तो बना नहीं सकते हो, तो मैथ में ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिसमें 15 से 17 क्वेश्चन तो आप आराम से बना लोगे, लेकिन 2 से 3 क्वेश्चन ऐसे आते हैं जिसको आपको छोड़ना होगा, ये आपको सीखना होगा, क्योंकि वही क्वेश्चन जो है आपको फंसा के और आपके सारे समय को बर्बाद कर सकते हैं। उसी तरह रीजनिंग में भी जो है आप लगभग 17 से 18 क्वेश्चन तो आराम से बना दोगे, लेकिन दो क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसको आपको छोड़ना होगा, वो आपको फंसाएंगे। 100 में 100% बना नहीं सकते हो, जाहिर सी बात है, और वही क्वेश्चन जो है आपके सारे समय को खा जाएंगे।
ठीक है, अगर हम जीएस में बात करें तो जीएस में आराम से 12 से 15 क्वेश्चन तो लड़के बना ही लेते हैं, आप भी बना लोगे, ठीक। लेकिन 5 से 7 क्वेश्चन ऐसे होंगे, मान लेते हैं कि 12 ही क्वेश्चन बना लेते हो आप, 8 क्वेश्चन छोड़ देते हो, तो 8 क्वेश्चन पे आप आराम से तुक्का लगा सकते हो, क्योंकि 1/8 आपकी नेगेटिव मार्किंग है, मतलब 8 क्वेश्चन गलत करोगे तो एक आपका सही क्वेश्चन जाएगा, तो क्यों नहीं मतलब तुक्का लगाओगे, उसमें से 2-3 भी क्वेश्चन सही हो गया तो आप प्लस में जाओगे, ठीक है। वही हिंदी में बात करें तो हिंदी तो यार स्कोरिंग सब्जेक्ट है, इसमें आराम से आप 18 से 20 भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो हिंदी। और हिंदी में बहुत आसान आसान क्वेश्चन पूछता है, ये छंद रस से अलंकार से क्वेश्चन नहीं आते, नॉर्मल आपके वर्तनी मुहावरे ये सबसे जो है क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, बहुत आसान क्वेश्चन आपके रहते हैं हिंदी से। तो इस तरह से हम ऐड करें तो मान लेते हैं मैथ में आपने 17 क्वेश्चन सही कर दिया, रीजनिंग में 18 क्वेश्चन सही कर दिया, और यहाँ पे आपने 15 क्वेश्चन सही कर दिया जीएस में, और हिंदी में 18 क्वेश्चन सही कर दिया। अगर सबको ऐड करोगे तो, तो 8 7 15 5 20 और 8 28 के 8 8 सिंधु और 4 2 6 68, लगभग 68 से 70 क्वेश्चन 80 में आप सही कर दोगे, और इतना में आपको जो है कोई आउट नहीं कर सकता है। इतना में आपकी 100% रिजल्ट हो जाएगी जो आपने फर्स्ट प्रेफरेंस को चूज किया है। अब एसएसएफ जैसे पोस्ट तो नहीं, क्योंकि उसकी all India, all India level पे उसकी कट ऑफ आती है, लेकिन आपको बढ़िया पोस्ट मिल जाएगा, इतना में कोई आपको नहीं रोकेगा, इसमें आप इतना में आपका जरूर रिजल्ट हो जाएगा। तो ये आपको जो है काम करने होंगे, कम से कम इतने क्वेश्चन तो आपको सही करने ही होंगे। अब देखिए क्या है कि बहुत सारे ऐसे लड़के हैं जब एग्जाम का समय आता है ना तब कहते हैं कि सर मैथ्स की तैयारी कैसे करें, रीजनिंग की तैयारी कैसे करें। तो उस समय तो आप तैयारी नहीं कर सकते हो, आपको अभी से लगना होगा, अभी से प्रैक्टिस करने होंगे, अच्छे तरीका से पढ़ना होगा, तब जो है आप काम कर सकते हो। अब देखो मैथ्स और रीजनिंग पे क्या करना है कि आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख लेने हैं और डेली मैथ्स के 50 क्वेश्चन, रीजनिंग के 50 क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। अगर आपका बेसिक ठीक ठाक है तो। बेसिक ठीक ठाक नहीं है तो किसी भी मैथ वाले टीचर को पकड़िए और मैथ्स को, रीजनिंग को कंप्लीट करिए और फिर जो है इस तरह से प्रैक्टिस करिए, तब जो है आपका काम होने वाला है। क्योंकि सारा का सारा खेल आपका स्पीड का है भाई, स्पीड मैनेजमेंट आपका सही नहीं रहेगा तो आपका रिजल्ट नहीं होगा, आप सारा क्वेश्चन में नहीं चेकआउट कर पाओगे। सीबीटी एग्जाम होता है, एक बार में एक ही क्वेश्चन खुलेगा, है ना, तो ये सारी चीजें हैं। बाकी रही बात जीएस की, तो जीएस को ज्यादा से ज्यादा पढ़ना है आपको, लूसेंट पढ़ना है, चाहे कोई भी आपके पास सामान्य ज्ञान की किताब है वो पढ़ना है। करंट अफेयर्स पे अभी आपको ध्यान नहीं देना है, ठीक। और हिंदी तो स्कोरिंग पार्ट है भाई, हिंदी जी जान लगा के पढ़ो, वो तो आराम से आपका हो जाएगा, 18 से 20 तो आराम से आप कर लोगे। तो अभी आपको क्या करना है, कम से कम मैथ्स और रीजनिंग पे जो है आपको 2 आवर्स का समय देना है, मैथ्स और रीजनिंग पे, और जीएस पे भी जो है 2 आवर्स का आपको समय देना है, हिंदी पे भी जो है आपको 1 आवर्स का समय देना है। ये 5 घंटे आपको सब्जेक्ट वाइज हो गए। फिर उसके बाद से जो है डेली एक पी वाई क्यू लगाना है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर, या जो है एक प्रैक्टिस सेट लगाना है डेली, एक प्रैक्टिस सेट। तो एक प्रैक्टिस सेट आप 60 मिनट में लगाओगे, फिर उसको एक घंटा एनालिसिस करोगे तो दो घंटा आपका इसमें चला जाएगा। कुल आप जोड़ोगे तो कम से कम सात से आठ घंटे आपकी पढ़ाई आराम से होगी। और इतना अगर आप नियमतः पढ़ते हो तो कोई माई का लाल आपका सिलेक्शन रोकने वाला नहीं है। तो सारे डाउट्स को क्लियर करो, किस सब्जेक्ट पे कितने ध्यान देने हैं, क्वेश्चन छोड़ने हैं, ये सारे पॉइंट्स आपके क्लियर रहने चाहिए। आप हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट कोई भी पार्ट से क्वेश्चन को नहीं बना सकते हो, ये भी आपको पता है। तो ये आपको आना चाहिए कि किस क्वेश्चन को छोड़ना है, किस क्वेश्चन को बनाना है। जब आप मॉक टेस्ट लगाओगे तो ये आप टेक्निक सीख जाओगे, टाइम मैनेजमेंट आप सीख जाओगे, मैथ्स में कितना समय देना है, रीजनिंग में कितना देना है, जीएस में कितना देना है, हिंदी में कितना देना है। ये मॉक टेस्ट से जो है आपका सारा रिकवरी हो जाएगा। और फिर टाइम मैनेजमेंट तो मैंने बताया है, दो घंटा मैथ्स रीजनिंग पे दीजिए, दो घंटा जीएस पे दीजिए, एक घंटा हिंदी पे दीजिए। इस तरह से काम करिए, बिल्कुल आपका सिलेक्शन होगा।